तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं सेर कर रहे हूं बहुत ही टेस्टी एक प्रेकफास्ट की रेसिपी घर के समानों से इजी तरीके से बन करके तैयर हो जाएगा रूई जैसा सौप्ट और बनाने में पहुत ही असान है ना कुकर की जरूरत ना इटली मोल्ट की जरूर सुरू करते हैं यहां पर लिया है मैंने एक बावल और बावल में डाल लेंगे एक कप चावल कोई भी चावल आप इस्तेमाल कर सकते हो जो रेगुलर यूज में घर में करते हो उससे अब बना सकते हो आधा कप चने की डाल और जिस कप से मैंने चावल लिया है उसी से एक चोथ हाई कप उड़त की दाल चोटे वाले चम्मच से देखे तो दो से तीन चमचे उड़त के दाल होंगे अब क्या करेंगे इन्हें अच्छे से वर्ष कर लेंगे दो से तीन पानी से अच्छे से रगर रगर करके दो दीजिए ताकि सारी गंदी निकल जाए अब दोने के बाद में इसमें डाल देंगे पानी और इसे फूलने के लिए छोड़ देंगे तीन से चार घंटे तक इसे फूल ले दीजिए अब यहां पर दाल फूल करके तयार है अब इन्हें हमें पीसना है तो मिक्सर जार में हम पानी निकाल देंगे और दाल चावल को डाल लेंगे अब इसमें डाल देंगे थोरा सा पानी और धकन लगा करके इन्हें पीस लेंगे अब यहाँ पर देख सकते हो दाल पीस करके तयार हो चुका है इस तरीके से पीसना है बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं और बहुत टाइप नहीं तो दाल पीस लेंगे और डाल देंगे एक बाउल में जैसे हम डोसा के लिए बैटर तयार करते है न उस तरीके से और डाल देंगे थोरा सा नमक और डाल देंगे मीठा सोडा आप देख सकते हैं छोटा सा चमस लिया है उससे अधा चमस मेने मीठा सोडा डाला है थोरा सा पान जोफेकर टोपने देने भेहरा गाल करने के लिए जुटお्लै करें दोख मिशी है को ना Creator बंड़ें नहीं हैं स्भीज धाले दुटयलिया के लिया धुटत window शेलिज शने के सब्सके। बढ़ें गाला को चलिए Aham तिने हम अच्छे से कूट लेंगे इस तरीके से आप मिक्सिके चार में डाल करके इसे करस कर सकती हो पहुत ज़्याद महीं नहीं और मोटा नहीं और करस हो जाए तो फिर हम इसका इस्तेमाल इस लिक्विड के अंदर करेंगे अब यहां पर फूल करके ठीक हो गया है जैसा कि मैंने दिखाया उस समय पदला था दो तीन घंटे फूल जाएगा तो फर्मेंटिशन भी आ जाएगा और थिक भी हो जाएगा अब हमने जो मसाले कूटे है उसे डाल देंगे और ग्रेट किया हो थोरा सा गाजारी है सबजी या डाल रहे हूं मैं ऑप्सनल है आपको पसंद चाहो तो टेर सारा डाल सकते हो और एक चमचीस में बटर घी या फिर तेल डाल लीजिए इससे क्या होगा सूपर सॉप्ट बनेगा अब हम इन साथे सबजी यो को अच्छे से मिक्स कर देंगे यह उप्सनल है आप चाहो तो सादा भी बना सकते हो सबजी या डालेंगे तो थोरा हिल्दी भी हो जाएगा और टेस्ट भी बदल जाएगा तो सबजी को डाल दे अच्छे से मिक्स कर देंगे यह हमारा बैटर तयार हो गया अब इसे बनाएंगे कैसे सो दिख लीजिए तो यहाँ पर मैंने लिए एक साइज की चार काटोडिया घर में जो डाल सबजी चिखाने के लिए तो कर्चि कर्चि कर द GIS करते है के लिए कोहार चली बना सकते हों ना हमें कुकर जाहिए ना कोई मोलड जाहिए डिली का रतन नहीं चाहिए आप कटोडी है प्लेट किसी चीज में बना सकते हो और थोरा टेले की करिशक हर Saakर देगे ताकि इझली इसमेंं मोल्ड हो जाए अब क्या करेंगे जो हमने बैटर तायार किया है तो दो कर्ची इन काटोरियों के अंदर डाल देंगे दो कर्ची एनफ रहेगा जो कर्ची मैंने लिए चमचा लिए आप देख सकते हो या जो दाल निकालने वाली कर्चुल होती है उससे एक डाल लीजिए तो इडली बनाने के लिए भी ये काटोरी यूज कर सकते है और अराम से इडली बना सकते है इडली कुकर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहां पर मैंने पानी गरम होने के लिए रखा है पानी अच्छे से उबल रहा है के स्टेंड डालेंगे उपर से एक बड़ा सा प्लेट अगर छेद वाले पलेट हो तो बहुत अचा रहेगा भाब बहुत जादा निकलेगा पक जाएगा छेद वाला पलेट ना ओ तो सिंपल प्लेट भी भी डाल दीजिए आ फिर आता चैन्न वाली जो चन्नी ओती हो ऑल भी आप डल सकते हो попीक 발ाई जल्धि से पक जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक दम फूल करके डबल हो रहा है, तूथपीक हमारा पिल्कुल किलीन निकल रहा है, इसका मतलब है अच्छे से पग गया है, गैस का फ्लेम हम आफ कर देंगे यहाँ पर, और फिर धकल लगा करके मैई से रख देती हूँ, अलग ठंडा होने क लिए और इसके लिए बाड़ी अजी एक चतनी बनाते हैं, टमाटर और चन दाल की चतनी, बिल्कुल पर्फेक्ट इस तरीके की, तो उसके लिए एक पैन ले लेंगे, और पैन में डाल देंगे एक चमच तेल, आप सरसो का तेल या फिर रिफाइंड आयल भी टाल सकते हो, यहाँ पर लिए हैं मैंने चार टमाटर, टमाटरों को दो-दो टुकरों में काट लेंगे और इस तरीके से पूरे पैन में अलाग-अलाग हम टमाटरों को डाल देंगे, और टमाटर को हम पकने देंगे, सिकने देंगे अच्छे से, एक तरफ से सिक जाए, लगबग 2 दोनों तरफ से अच्छे से पक जाए फिर इसकीन भी इसका अराम से निकल जाएगा और डाल देंगे हडी मीट्स अब जितना तीका काते हो मिर्ची चटनी में इस्तिमाल कर सकते हो और लासुन की साथ आठ कलिया डाल देंगे अब यहाँ पर दूसरे तरफ से और फिर पलत पलत करके सारे तरफ से पका लेंगे पक जाये तो गैसका फले मॉप किजिए ठंडा हो जाए तो इस तरीके से छील का निकाल दिजिए लासुन भी हम चील लेंगे टमाटर और लासुन को दोनों को चील करके रख लेंगे ताल की जगह पर नाडियल की इस्तेमाल कर सकती हो इसमें मुंभफली का इस्तेमाल कर सकती हो WhatsApp लगेंगे एक छोटा चमाच मूंगे या फिर उरत की ताल डाल लीजिए और सर्सों का दाना डाल देंगे एक छोटा चमाच यह तरक जाए तो गैस कपलें अपकर देंगे और हटा लेंगे अलग रख लेंगे एक सर्फेस पर जब टेंपरेचर कम हो जाए तब सुखी लाल मिर्ची समें डा हो जाएगी तो इस चटनी को आप चावल रोटी किसी चीज के साथ इस्तेमाल कर सकते हो अब चटनी तयार हो गई और यहां पर यह भी ठंडा हो गया अब इन्हें हम डी मोल्ट कर लेते हैं कटोडी से बाहर निकाल लेते हैं चाकु से थोरा सा किना रशोरा देजिए और न दूसरी कटोडियों में मैं दूसरे तरफ की इस डॉप पर डाल दिया था वह भी पकड़ के तयार हो गया है आप चाहो तो ऐसे भी से खा सकते हो चटनी के साथ पर थोरा सा इक ट्विस्ट चटकड़ा और लगा देते हैं थोरा सा तील लेंगे उसमें डाल देंगे तील र जो हमने बनाया है उसे डाल देंगे और एक तरफ दो मिनट के लिए छोर देंगे दूसरी तरफ बलट देंगे आप देख सकते हो कितना परफेक्ट कितना बढ़िया दिख रहा है देखते दिखते खाने का मन करेगा दो-दो मिनट दोनों तरफ से सीख जाए तो हम इने नि बहुत ही ब्यूटिफूल और टेस्टी नास्ता सुपर सॉप्ट तो इस नास्ते को एक बाट राइ कीजिएगा कैसा लागा कमेंट बक्स में अपने विचार कीजिएगा और ऐसी ही इंट्रेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को आप जॉइन कर सकते हो यहां झाल